ह हलो स्टुडेंट्स आज की वीडियो में प्रेजंट-इंडफ्रेत पढ़ेंगे प्रेजंट-इंडफ害यटं को सिंपल प्रेजंट भी कहते हैं तो सब्से पहले इसकी पहचान क्या है अगर वाक्यक्ययंत में ता ती है, यह आते हैं, तो समझ लेंगे कि यह present indefinite है, और यह भी ध्यान एगें, कि ता है, ती है, ती है यह वर्प्स में होता है, किरिया जो होते हैं, कि खाना खाता हो जाती है, पीना पीता हो जाती है, इस तरह से change हो जाता है, तो सबसे पहले हम फॉर्मूले इसके लिख ले है तो जो affirmative है सबसे पहले वाला affirmative उसमें क्या होता है subject plus verb की first form उसमें CIS लगा देते हैं अगर singular है तो plus यहां पर singular लिख देते हैं plus object plus others यह हो गया affirmative का formula second is negative negative में क्या होता है दो formula होते हैं इसमें note वाला एक never वाला तो note वाले में क्या होगा कि subject plus does do में से कोई एक लिखेंगे plus यहां पर note plus verb की first form plus object plus others और never वाले में क्या होगा यही formula होगा पस यहां पर never put कर देंगे तो subject plus never प्लस वर्ब की first form में as is अगर singular है तो प्लस object plus others और अगर हम तीसरा integrative देखें तो integrative के two parts होते है single integrative जिनमें yes no का पता चलता है तो single integrative का क्या formula होगा यही वाला formula same यही वाला होता है बस क्या होगा कि यह first second third फोर्ट फिर्ट शिक्स इसमें 6 चीज़े हैं तो इसमें क्या करना है जो second number की चीज़े डजडू उसको पहले ले आएंगे subject को बाद में ले आएंगे तो formula हो जाएगा डजडू में से कोई एक plus subject plus note plus work की first form plus object plus others और double integrative में क्या होगा सिर्फ wh यहां पर extra हो जाएगा शुरू में लगा देंगे बाकी यही formula होगा सारा यही वाला तो डब्लू एच पिलस डजडू पिलस subject plus note never इसमें यह धियान रखेंगे कि यह वाले formula होंगे integrative इसमें जो note वाला और never वाला वे एक जैसे ही बनेंगे उसमें दोनों को अलग नहीं बनाएंगे तो WH does do subject note never में से कोई एक plus verb की first form plus object plus others यह formula हो जाएगा double integrative का अब एक इसमें होते MP sizing MP sizing तो उनको कैसे बनाएंगे emphasizing का मतलब होता है दबाब प्रिकट करने वाले दबाब देके जोड देके कोई बात को कहना तो इसके पहचान होगी अवश्य यह तो यह शब इसमें जरूर होंगे तो इसके लिए क्या करेंगे कि यह वाला formula note वाला बिना note के note वाले formula में note नहीं लगाना बस तो subject plus does do यहीं से हम बना लेंगे plus note नहीं लगाएंगे plus वर्म की first form plus object plus others तो आपने देखा कितना एजी है formula लिखना और जैसे हम एक बार लिख के दो तीर बार practice करेंगे तो हमें याद हो जाएंगे फिर हम easily सारे sentences के बना सकते हैं अब हम इसकी practice करेंगे जैसे कर हम affirmative का देखें affirmative का मतलब होता है स्वीकारात्मक किसी बात को स्वीकार करना accept करना इसमें नहीं कभी नहीं या क्यों कब कैसे जो intuitive words है वो नहीं आएंगे तो समझेंगे हमकी यह affirmative है जैसे वह हो की खेलता है अब हम सबसे पहले देखेंगे कि हमने पैचाना कैसे कि present indefinite है इसमें ता है आ रहा है तो समझेंगे कि यह present indefinite है तो हम इसको इस फॉर्मूली से बनाई क्योंकि यह affirmative है इस बात को सिकार करने के वह होगी खेलता है तो सबसे पहले subject ही सबसे पहले मुने लिग दिया ही अब वर्ब की first form खेलना खेलने को हम कहते पिले एक सिंगूलर है तो यहां पर जो वह है वह एक सिंगूलर है एक वचन है तो यहां पर प्लेस और होकी फुटबॉल ही प्लेस फुटबॉल यह object हो गया और दर्स का मतलब होता है कि जितने और आगे compliment या जो और वर्ड से आगे आएंगे उनको मैंने अदर्स में लिख दिया है आप इसको अच्छे तरह से समझने के लिए कि क्या structure है मैं एक वीडियो पहले भी आपके लिए बना चुकी हूं पार्स और प्रेडिकेट उसमें बताया गया है उसमें सेंटर्स का structure बताया है तो उस इसमें मैंने कॉम्प्लीमेंट और एडजंट को यहां पर स्वीधा के लिए अदर्स लिख दिया है किस तरह से लगाना किस फॉर्म में किस लाइन में लगाना है वह आप मेरी देख सकते हैं मैं इसमें लिंक सेंट कर दूंगे आपको तो वह हो कि खेलता है इसमें ही हो गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पिले ऐसे लग गया क्योंकि सिंगुलर है और फुटबॉल अब्जक्त लगया अदर्स है ने तो छोड़ दिया तो सब्जट का पता कैसे लगता क्या कि जिससे खेलना का वर्ब का वर्ब है यहां पर खेलना उसका फरक जिस पर पढ़ इस समझो कि वह है और फुटबॉल और खेलना जितने भी अक्षन वर्ब होते हैं यह वर्ब होते हैं एक चीश ओर की इसमें हम सिंगुलर कि इसको मानेंगे और प्लूरल किसको मानेंगे तो जो भी ही शी इट या किसी का नाम है वे सारे सिंगुलर मानेंगे उनमें और यह इस लगाएंगे बाग की सम्में नहीं लगाएंगे इसमें आई को हम प्लूरल की तरह मानेंगे आई को किसी संटेंस में प्लूरल की तरह देखते हैं किसी में सिंगुलर की तरह देखते हैं तो जैसे संटेंस सीखेंगे वैसे आपको उसका यूज बताते रहेंगे आप जैस से पहले subject ही क्योंकि एक वचन है तो does not खेलना play और होकी यह हो गया object others इसमें हाई नहीं तो he does not play होकी अगर हम इसको negative वाला नेवर वाला बनाएं never miss कभी नहीं होकी कभी नहीं खेलता है तो कैसे बनाएंगे he और यहां पर never पर दूसरे नमबर पर और पिले और यह एक वचन है singular है तो एस प्लेस और होकी तो he never plays होकी एक चीज़ और बता दूं कि एस या यह कहां पर लगाएंगे अगर किसी भी वर्ब में लाश्ट में एस डबल एस है एस है च है डबल जय है यह अगर है तो यह लगेगा बाकी सम में एस लगेगा लेकिन अगर यह किसी के बाद में उससे पहले कोई वह वाला जैसे कि से तो इसमें वाई के बाद पुरंत एस लगेगा तो यह हो जाएगा ऐसे वाई एस लेकिन अगर वाई है लाश्ट में उससे पहले कोई भी कॉंसों एंटर जैसे की फिलाई उड़ना तो इसमें क्या होगा वाई को आई एस में बदल देंगे और वाई को हटा देंगे तो यह हो जाएगा iblical flies यह आप इसमेन से समझ सकते हैं अब नेक्स्ट इस इंट्रोगेटिव में जो सिंगल इंट्रोगेटिव वहेड़ना है पहले पढ़ चूके हैं जिन1 शब्द पहले आता है वैं सिंगल आपो यह होकी है घिलता है य이션 को नहीं खेलता है तो इसको बनाएं इस इसका यह सबसे पहले ले आएंगे उसके बाद इसको ले जाएंगे तो अब क्या में होगी खेलता है वह क्या है वह सिंगुलर है तो उसी के अकोर्डिंग हम डजडू लगाएंगे तो डजड़ लगाएंगे क्योंकि वह एक है तो डज़ ही सब्जक्ट अब यहां पर हम चीज देखेंगे कि नोट और नेवर यह जो नोट नेवर होते हैं अगर है तो उसको लगा देंगे तो जैसे क्या होक्य खेलता है तो डज़़ ही इसमें नोट नहीं आऽ चोड़ देंगे वर्ब कीÖ होकय क्यों क्यों खेलता है क्यों खेलता है तो इसको हम क्या करेंगे कि जो क्या कब कैसे सब्द होते हैं जितने भी Integative हिंदी सब्द होते हैं प्रिस्वान वाचक शब उनको हम सबसे पहले ले आते हैं जब हम उनको translation बनाते हैं इंगलिश में तो वै हो की क्यों ने क्यों खेलता है जसे मैंने यहाँ पर भी बता है और यह सारे शब्द होते हैं इतना बे ध्यान लखना है कि वे w या हशुरू होते है तो क्यों को हम सब से पहले लेकर आएंगे y क्योंकि हमें पता है कि w या h से शुरू होने वाले वर्ड को सबसे पहले लगाना है उसके बाद does do लगाना है तो वह एक ही है तो he sorry does क्योंकि एक से एक के साथ does और बहुत सारों के साथ do फिर subject लगाएंगे तो he और not never इसमें है नहीं तो छोड़ देंगे अगर होता तो लगा देते वर्ड की फर्स्ट फर्म पिले खेलना और होगी तो यह हो जाएगा why does he play होकी वह होकी क्यों खेलता है अब एक और है इसमें emphasizing जिसे मैंने बता है अवश्य या तो शब्द होता है उसमें अगर मैं लिखों वह होकी खेलता तो है या वह होकी अवश्य खेलता है एक ही बात अवश्य लगा दे या तो वह होकी अवश्य खेलता है तो हम इसको कै की तरह बनाते हैं लेकिन नोट नहीं लगाते हैं वही सेम फोर्मूला है तो सबसे पहले सब्जक्ट ही ड़स डू में से कोई एक तो ड़स क्योंकि एक ही है खेलना प्ले और होकी इसका मतलब कि वह होकी खेलता तो है इसमें एक चीज़ और धिहान रखेंगे कि अगर कौन व यह वाला होता है यहां पर हम फू लगा दें वह बन जादें से कौन होकी खेलता अगर यह बनाए तो हू प्लेस फुटबॉल क्योंकि जो कौन का उत्तर होता है वही सब्जक्ट होता है तो सब्जक्ट कि अब हम कौन लिख देंगे तो एक ही बात है तो आई थिंक क्या अगर कोई बात के लिए नहीं हुई है तो आप कमेंट्स में पूछ भी सकते हैं इफ यू लाइक माई वीडियो प्लीज शेयर इट विद यूर फ्रेंड और इफ यू आव अनी डाउट प्लीज फिल फ्ली तो आस्क इन दा कमेंट्स थैंक यू अड हैवे गूड देंग झाल